Hello Friends, आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं अपने YouTube channel Sahosoft Solutions पर और आप देख रहे हैं हमारा Angular 14 का full tutorial सीरीज। दोस्तों, जैसा कि सीरीज के पिछले वीडियो
हमने रीडायरेक्टिंग राउट्स के बारे में देखा कि रीडायरेक्टिंग राउट्स का क्या कंसेप्ट होता है और उसका हमने कोडिंग करके विद प्रैक्टिकल देखा और डिटेल्स में समझा क्या कंसेप्ट होता है। और आज दोस्तों जो वीडियो लेकर आए हैं उसमें हम ये देखेंगे कि wildcard route क्या होता है, राइट। मीन्स कि wildcard route का क्या कंसेप्ट होता है, हम क्यों यूज करते हैं, उसका प्रैक्टिकल करके देखेंगे।
रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली आप इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल की आइकन को ज़रूर क्लिक कीजिएगा ताकि मैं जैसे ही कोई नया वीडियो डालूं तुरंत आपको नोटिफिकेशन मिले और आप हमेशा अपडेटेड रहें।
तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो Tutorial को। सबसे पहले एक हम एग्जाम्पल लेते हैं। दोस्तों मान लीजिए कि हमारे पास एक बड़ा एप्लीकेशन है, राइट। उसमें कभी ऐसा भी हो सकता है कि हमने कोई ऐसा लिंक सेट किया है और वो लिंक हमारे किसी भी कंपोनेंट से मैच नहीं करता, या गलती से हमारा कोई लिंक गलत सेट हो गया है, राइट। या फिर हम कभी ऐसा भी होता है कि कोई लिंक सेट कर देते हैं और वो पेज रिमूव हो जाता है या एक्सक्लूड हो जाता है एप्लीकेशन से। तो उस सिनेरियो में क्या होगा कि जैसे ही राउटर अपने कॉन्फ़िगरेशन में राउटर ट्री के अंदर ढूंढेगा तो उसमें वो पाथ उसको मैच नहीं करेगा तो एरर शो करेगा, राइट। तो इस चीज से बचने के लिए हम क्या करते हैं कि wildcard route का यूज करते हैं, राइट। मीन्स कि ऐसा सिनेरियो है कि हमारे एप्लीकेशन में लिंक बना हुआ है बट उस लिंक का जो पाथ हो रहा है वो पाथ हमारे कॉन्फ़िगरेशन में नहीं है, राइट, या वो कंपोनेंट ही हमारे एप्लीकेशन में नहीं है। तो उस सिचुएशन को हैंडल करने के लिए हम क्या करते हैं कि wildcard route use करते हैं। तो इसका क्या होता है दोस्तों कि पाथ के अंदर जहां हम पाथ कॉन्फ़िगर करने कर रहे होते हैं, जहां पर हम राउटिंग राउटिंग का कॉन्फ़िगरेशन करते हैं, वहीं पर हम पाथ में डबल स्टार के साथ और यहाँ पर कंपोनेंट सेट करते हैं, एक जो हम कंपोनेंट बना लेते हैं पेज नॉट फाउंड कंपोनेंट, और उस पर हम अपना कस्टम मैसेज या 404 नॉट फाउंड का मैसेज, जो भी हमारा कस्टम मैसेज है वो लिख देते हैं, राइट, ताकि हमारे कभी भी ऐसा सिचुएशन आए कि हमारा कोई लिंक मैच नहीं कर रहा है तो इस वाले कंपोनेंट को शो करेगा, राइट। ये पेज नॉट फाउंड या 404 नॉट फाउंड, इसकी जगह पर आप अपना कस्टम मैसेज भी दे सकते हैं कि ये रीजन है कि ये पेज आपको शो नहीं हो रहा है, राइट। तो इसके लिए हम क्या करते हैं कि कॉन्फ़िगरेशन में जाते हैं, पाथ लिखते हैं, डबल स्टार देते हैं, डबल स्टार को ही हम यूज करते हैं wildcard route के लिए, राइट। तो उसमें हम कंपोनेंट में पेज नॉट फाउंड का कंपोनेंट बना लेते हैं, या फिर अपने मर्जी से जो भी कंपोनेंट बनाते हैं जिसमें कस्टम मैसेज है उसको यहाँ पर हम सेट कर देते हैं कॉन्फ़िगरेशन में, राइट। तो ये क्या करता है कि जैसे ही राउटर क्या करेगा, किसी लिंक पर क्लिक करते हैं यूजर, तो राउटर क्या करेगा कि राउट्स राउट्स का जो ट्री बनता है जिसमें पाथ होते हैं, जहाँ पर कॉन्फ़िगरेशन होता है उसमें सर्च करेगा। अगर वो लिंक उसका पाथ नहीं मैच करता है तो क्या करेगा कि इस पाथ को एक्टिवेट कर देगा और ये कंपोनेंट यूजर को शो हो जाएगा, राइट। दोस्तों एक चीज़ और यहाँ पर समझने वाली बात है कि कभी भी कॉन्फ़िगरेशन में wildcard route का जो कॉन्फ़िगरेशन होता है हम टॉप पर नहीं रखते। अगर टॉप पर रख देंगे तो हर बार क्या होगा कि राउटर को यही पाथ मैच कर जाएगा वाइल्ड कार्ड वाला, डबल स्टार वाला, और हर बार ही क्या करेगा कि आपके यूजर को यही शो करेगा पेज नॉट फाउंड। इसलिए इसको सबसे लास्ट में रखते हैं, कॉन्फ़िगरेशन में सबसे लास्ट में रखते हैं वाइल्ड कार्ड राउट को, राइट। तो दोस्तों चलिए इसका एग्जांपल करके देख लेते हैं, तब आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा कि हम किस तरीके से इसको यूज करते हैं, कहाँ रख, किस प्लेस पर रखने से क्या इफेक्ट होता है, हर, हर तरीके से एग्जाम्पल करके देखेंगे। तो दोस्तों चलिए चलते हैं प्रोजेक्ट की तरफ। तो दोस्तों ये है प्रोजेक्ट जहाँ पर हमने पिछले वीडियो में प्रैक्टिकल किया था। हमने देखा था कि रीडायरेक्टिंग राउट्स कैसे यूज करते हैं। उससे पहले इसी प्रोजेक्ट में हमने प्रैक्टिकल किया था कि राउटर लिंक क्या होता है। तो इससे पहले मैं एक बार इसको रन कराकर एनजी सर्व करके दिखाते हैं आपको कि कैसे इफेक्ट होता था, तो आपका थोड़ा सा रिमाइंड हो जाएगा पिछले का पिछला कंसेप्ट, राइट। उसके बाद इसी में हम वाइल्ड कार्ड राउट का यूज करके देख, देखेंगे, राइट। तो चलिए इसको एनजी सर्व कर लेते हैं। इंटर हिट करेंगे, थोड़ा सा टाइम लगता है, थोड़ा सा वेट करेंगे, उसके बाद ब्राउजर में देखेंगे कि कैसा इफेक्ट होता है इसका। तो दोस्तों ये एप्लीकेशन सर्व हो चुका है, हम ब्राउजर में देखेंगे इसका इफेक्ट। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि डायरेक्टली ये स्टूडेंट पर आ रहा है। क्यों? क्योंकि पिछले वीडियो में हमने ये देखा था कि हम यहाँ पर रीडायरेक्ट टू जिसको करते हैं उसी कंपोनेंट पर डायरेक्टली चला जाता है, राइट। जैसे ही यूआरएल हिट करते हैं उसी पर आता है। यहाँ पर स्टूडेंट हटाकर भी हम करते हैं, यहाँ पर डिलीट करते हैं तो यहाँ पर देखेंगे डायरेक्ट स्टूडेंट पर ही आएगा, क्योंकि हमने रीडायरेक्ट टू में स्टूडेंट कंपोनेंट को डाल रखा है, राइट। और यहाँ पर स्टूडेंट डिटेल्स देखिए, राउटर लिंक भी वर्क कर रहा है, स्टूडेंट सो स्टूडेंट ये सब कुछ वर्क कर रहा है। तो इसी में हम क्या करेंगे दोस्तों, अभी क्या हो रहा है कि सारे पर इस पर भी लिंक डाला हुआ है स्टूडेंट डिटेल्स का, जो कि राउटर ट्री में कॉन्फ़िगर है। स्टूडेंट का भी डाला हुआ है यहाँ पर, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि स्टूडेंट डिटेल्स के लिए जो हमने बना रखा है, यहाँ पर स्टूडेंट डिटेल्स के लिए स्टूडेंट डिटेल कंपोनेंट है हमारे पास, यहाँ पर देख सकते हैं स्टूडेंट डिटेल, स्टूडेंट का भी स्टूडेंट है और इसका कॉन्फ़िगरेशन भी यहाँ पर है राउटर ट्री के अंदर। यहाँ पर देख सकते हैं कॉन्फ़िगरेशन के अंदर ये सारी चीजें हैं, राइट। इसलिए सारे लिंक पर हमारा कंपोनेंट शो हो रहा है, राइट, कोई एरर मैसेज नहीं आ रहा है, राइट। अब हम क्या करेंगे दोस्तों कि हम यहाँ पर हमें यूज करना है कि वाइल्ड कार्ड राउट किस तरीके से यूज करते हैं। तो यहाँ पर हम सिंपली पाथ सेट करेंगे। यहाँ पर हमने सबसे पहले यहाँ पर हम कॉमा लगा लेते हैं, उसके बाद हम यहाँ पर एक पाथ सेट करेंगे, राइट। और यहाँ पर हम लिखेंगे पाथ और यहाँ पर डबल स्टार, जैसा कि मैंने बताया था डबल स्टार यूज करेंगे। उसके बाद हम कंपोनेंट और इस कंपोनेंट में डालेंगे दोस्तों हम कि पेज। सबसे पहले तो काम करते हैं कि यहाँ पर एक पेज नॉट फाउंड का एक कंपोनेंट क्रिएट कर लेते हैं, राइट। तो इसलिए इसको डिलीट करते हैं यहाँ पर, फिर उसके बाद इसको हम बनाएंगे, राइट। सबसे पहले क्या करते हैं कि इसको हम यहाँ पर इसको क्लियर करेंगे, राइट। और यहाँ पर हम क्या करेंगे कि पेज नॉट फाउंड का, क्योंकि अभी हमारे पास कंपोनेंट नहीं था इसलिए हम उसको नहीं दे पाए यहाँ पर, इसलिए हम क्या करेंगे N G G for generate C for component यहाँ पर लिख लेते हैं पेज नॉट फाउंड, राइट, और इंटर हिट करेंगे। तो इससे क्या होगा दोस्तों कि एक कंपोनेंट क्रिएट होगा, राइट। थोड़ा सा टाइम लगता है, एक कंपोनेंट क्रिएट होगा, उसी कंपोनेंट का पाथ हम पेज नॉट फाउंड में डबल स्टार के अंदर डालेंगे wildcard route के लिए, राइट। तो यह कंपोनेंट क्रिएट हो चुका है, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर पेज नॉट फाउंड का कंपोनेंट क्रिएट हो गया, राइट। और इसके एच टी एम एल पर क्या लिखा हुआ है, page not found works, right. तो आप ये, अब हम क्या करेंगे दोस्तों कि राउटिंग का जो हमारा कॉन्फ़िगरेशन है इसमें आएंगे। अब यहाँ अब क्या करेंगे दोस्तों कि यहाँ पर हम पाथ सेट करेंगे, यहाँ पर हम लिखेंगे पाथ, राइट, और यहाँ पर डबल स्टार डालेंगे, राइट, और यहाँ पर कॉमा कंपोनेंट, और यहाँ पर लिखेंगे पेज नॉट फाउंड कंपोनेंट को यहाँ पर करेंगे, राइट। तो ये क्या होगा दोस्तों कि आप जैसे ही हमने यहाँ पेज नॉट फाउंड को कंपोनेंट के अंदर ऐड किया, यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर कि पेज नॉट फाउंड को इसने इंपोर्ट भी कर दिया, राइट। तो ये हो गया हमारा कि wildcard route को हमने ऐड कर दिया कि मीन्स कि अब यहाँ पर कोई भी लिंक ऐसा होगा हमारा कंपोनेंट डॉट एच टी एम एल पर ऐसा कोई लिंक हम बनाएंगे, अगर उस लिंक से मैच नहीं करेगा तो हमें कौन सा मिलेगा, ये पाथ मिल जाएगा और दिखा देगा page not found works, right. तो इसके लिए एक लिंक बनाते हैं यहाँ पर, राइट। यहाँ पर इसको हम कॉपी कर लेते हैं, राइट, और यहाँ पर नीचे हम लिंक बनाते हैं। यहाँ पर कोई लिंक ऐसा बनाते हैं जो कि हमारे कंपोनेंट नहीं है उसका। मान लो दोस्तों हमने पेरेंट डिटेल्स लिख लिया और यहाँ पर पेरेंट डिटेल्स का कंपोनेंट डाल दिया, राइट। और ये जो कंपोनेंट हमने कंपोनेंट का जो लिंक बनाया दोस्तों, ये तो लिंक कंपोनेंट हमारे पास है ही नहीं, पेरेंट पेरेंट डिटेल्स, राइट। तो अब क्या होगा दोस्तों कि जैसे इस लिंक पर हम पेरेंट डिटेल्स पर क्लिक करेंगे तो राउटर क्या करेगा कि इस कॉन्फ़िगरेशन के अंदर मैच करेगा, कोई पाथ इसको नहीं मिलेगा तो क्या करेगा कि पाथ इसको wildcard route को एक्टिवेट कर देगा और पेज नॉट फाउंड वाले कंपोनेंट को शो कराएगा, डिस्प्ले कराएगा, राइट। तो चलिए इसका एनजी सर्व करके देखते हैं, उसके बाद हम इसको ऊपर ऐड करके देखेंगे, अलग-अलग तरीके से मैच करा के देखेंगे, तब आपका कंसेप्ट और अच्छे से क्लियर होगा। तो दोस्तों चलिए बस सबसे पहले एनजी सर्व करते हैं, राइट, इंटर हिट करते हैं, थोड़ा सा टाइम लगता है। तो दोस्तों आप एक यहाँ पर देख सकते हैं कि कंपाइल हो चुका है। चलिए हम ब्राउजर में देखते हैं। यहाँ पर देखिए कि एक लिंक, इसको एक बार रिफ्रेश करते हैं।
यहाँ पर देखिए कि पेरेंट डिटेल्स के नाम का लिंक बनकर आ चुका है, राइट। तो अब जैसे हम दोस्तों हम स्टूडेंट डिटेल्स पर क्लिक करते हैं ये वर्क कर रहा है, बट जैसे ही हम पेरेंट डिटेल्स पर क्लिक करेंगे देखिए पेज नॉट फाउंड वर्क्स का मैसेज आ रहा है, राइट। मीन्स कि इसका हमने लिंक तो सेट कर दिया है बट ये कंपोनेंट अवेलेबल नहीं है, पाथ अवेलेबल नहीं है हमारे एप्लीकेशन में, राइट। तो दोस्तों इस मैसेज को हम क-, अपने तरीके से कस्टमाइज कर सकते हैं। आप यहाँ पर लिख सकते हैं, यहाँ पर पेज नॉट फाउंड के अंदर एच टी एम एल में यहीं से यह मैसेज शो हो रहा है, इसको हम लिख सकते हैं एच वन के अंदर। अपने तरीके से आप जो भी कस्टम मैसेज देना चाहते हैं वो दे सकते हैं यहाँ पर, राइट। अब देखिए जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे, एक बार आप कंपाइल हो रहा है फिर से, और जैसे हम ब्राउजर में अब इस पर क्लिक करेंगे स्टूडेंट पर स्टूडेंट पोर्टल आ गया, स्टूडेंट डिटेल्स आ गया, पेरेंट डिटेल पर जैसे क्लिक करेंगे ओनली पी आ रहा है, शायद यहाँ पर सेव नहीं हुआ है, इसको अच्छे से सेव करते हैं। तब देखेंगे इस पर क्लिक करेंगे तो पेज नॉट फाउंड का मैसेज आएगा। देखिए पेज नॉट फाउंड, इस तरीके से हम अपना कैसे कस्टम मैसेज भी दे सकते हैं, राइट। तो दोस्तों हम एक चीज़ और बताने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पर कि जैसे हम कॉन्फ़िगरेशन के अंदर इसको टॉप पे रख देते हैं, राइट, टॉप पे हमने रख दिया यहाँ पर, राइट, और यहाँ पर टॉप पर रखकर यहाँ पर कॉमा लगा दिया, राइट। तो अब जैसे ही हम दोस्तों इसको सेव करेंगे तो अब क्या होगा कि किसी भी लिंक पर क्लिक करेंगे तो पेज नॉट फाउंड का ही मैसेज आएगा, क्योंकि सब राउटर जैसे ही इसमें इंटर करेगा इसको सबसे पहले ये वाइल्ड कार्ड का ही पाथ मिलेगा और इसको एक्टिवेट कर देगा, राइट। तो चलिए देखते हैं, देखिए यहाँ पर स्टूडेंट डिटेल्स पर पेज नॉट फाउंड, स्टूडेंट पर page not found, parent detail पर page not found, so student पर पेज नॉट फाउंड, मींस कि बार बार इसको यही मिल रहा है। इसलिए जब भी हम कॉन्फ़िगर करते हैं वाइल्ड कार्ड राउट को तो सबसे लास्ट में रखते हैं कि मींस कि सर्च करते हुए जैसे ही राउटर आए और कोई पाथ मैच नहीं किया तो उसको वाइल्ड कार्ड राउट का कॉन्फ़िगरेशन मिले और उस कंपोनेंट को एक्टिवेट कर दे जो आपने उसके अंदर ऐड कर रखा है, राइट। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने वाइल्ड कार्ड राउट के बारे में देखा और अच्छे से समझा कि क्या कंसेप्ट होता है, इसको कैसे कॉन्फ़िगर करते हैं और कहाँ पर इसको ऐड करते हैं कॉन्फ़िगरेशन के अंदर। फिर भी आपके माइंड में कोई कंफ्यूजन हो दोस्तों तो हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर कीजिए ताकि हम आपके कंफ्यूजन को दूर कर।
तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए, बने रहिए इस सीरीज के साथ। चलिए मिलते हैं अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए थैंक यू सो मच.